आज हमारे पास एक ऐसा पावर बैंक है जिसके अंदर मारे को मिलती है 22.5 वर्ट की पावर डिलिवरी और साथ में बिल्ट इन USB-C केबल ये है अर्बन नैनो लिंक का 10,000 mAh पावर बैंक आईए देखते हैं मेरा दाम है शेवम और अगर आप इस पावर बैंक को चेक करना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिया हो डिस्काउंट लिंक चेक कर सकते हैं आईए इसे अंबॉक्स कर लेते हैं ये रहा रीटेल बॉक्स यहां पर हम इसके कुछ फीचर्स रेक सकते हैं बॉक्स के पर जैसे की 22.5 वार्ट सूपर चारजिंग पावर दिलिवरी कंपाटिबल बिल्ट इन यूएसबी सी केबल और यहां पर साइड में कुछ और फीचर्स भी दिये हैं जैसे की यूएसबी सी इनपूट एंड आउटपूट ट्रिपल आउटपूट टूए चारजिंग वेल यहां पर यूसबी सी बिल्ट इन केबल भी है बाकी बॉक्स के अंदर हमारे को मिलते हैं कुछ डॉक्मेंटेशन बड़िया बात ही है कि इसके अंदर हमारे को मिलती है वन यह रिप्लेसमेंट वारंटी जिससे मुझे काफी उमीद हो चुकी है कि यह प्रोड़क्त काफी खेर यह थी अन्बॉक्सिंग अब इसको रिव्यू करते हैं शुरू करते हैं डिजाइन बेल्ट क्वालिटी से इस पाइर बात करो तो यह काफी स्लीक कॉम्पैक्ट और लाइट वेट है इसका वेट ऑल्मॉस्ट वननाइंटी ग्राम से है और नोस्टाफ के स्मार्ट दिलाती है और यहां पर फ्रंट में बटन दिया हो है जिसके लेट इंडिकेटर्स भी हैं अगर आप इसको प्रेस करते हैं तो यह बैटरी लेवल्स दिखाता है पावर बैंक के और इसके फरस्ट लेडी है वो भी अगर ग्रीन हो जाती है जब यह फास्ट चार्जिंग कर सकते हैं तो अगर आप ट्रेवल वगयरा कर रहे हैं तो आपको सेपरेट केबल उठाने की जरूरत नहीं है अब सिर्फ स्मार्ट फोन लीजिए और यह लेके जाए और अपना एक एक वोल एडप्टर साथ लेके जाए उससे आप इस पार बैंक को चार्ज कर सकते हैं और इ इसे यह वाली केबल एक हुक की तरह हमें काम करती है तो आप इसको ऐसे फिंगर में डाल सकते हैं एक बेटर ग्रिप के लिए या फिर आप इसके सिवा इसके अंदर नीचे हमारे को एक और USB-C पोर्ट मिलता है जो की input और output दोनों के लिए काम करता है तो अगर आप इससे नहीं करना चाहते तो आप इस पोर्ट से भी इस पावर बैंक को चार्ज कर सकते हैं या फिर बात में आप USB-C लिगा के इस पोर्ट पे अपने खुद के फोन को भी चार्ज कर सकते हैं उपर की साइड में हमारे को USB-A पोर्ट मिलता है तो इन टोटल हमारे को तीन पोर्ट म आप काफी सारे devices को charge कर सकते हैं और साथ में universal fast charging जिसकी मदद से आप most of the devices को charge कर सकते हैं at 22.5 watts चाहे Samsung वो, OnePlus वो कोई भी device वो आप charge कर पाएंगे second जो इसके दे 10,000 mAh की बैटरीज है वो काफी अच्छी quality की है और आप इसको multiple times अपने device को charge कर सकते हैं जैसे कि मैंने खुद अपने Samsung S21 को charge किया इसने 1.5 times किया और iPhone 15 Pro और आप अपने ट्वाइस चार्ज कर दिया इसने वो भी fast charging के साथ और से डिवाइस की charging ही नहीं ये powerbank खुद भी rocket charging सपोर्ट करता है तो ये almost 0-100% चार्ज हो जाता है 2.5 hours में जो की काफी कम है जब आप कंपेर करते हैं दूसरे powerbanks से जिनको 5-5-6 गंटे लगते हैं एक feature जो इसकंदर में को बहुत अच्छा लगा वो ये है कि इसकंदर 2-way charging है जिसकी मदद से आप क्या कर सकते हो इस powerbank को charging पे लगाओ और इसके बाद बाकी जो पोर्ट से इसकंदर अपने devices लगा जो तो सारी की सारी चीजे आपके devices और पार बैंक सब चार्ज हो जाएगा एक बार में इस जानके भी अच्छा लगा कि इसकंदर safety features मिलते हैं जिसकी over voltage protection, under voltage protection, short circuit protection और much more जब बात आती है इसके price की तो urban nanolink का price है 1500 rupees जिसको आप description में से check कर सकते हैं और आपको शायर discount मिल जाएगा वहाँ बर बट ओर इस powerbank के बारे में कहो तो एक काफी compact, powerful और convenient powerbank है आपके devices को charge करने के लिए और इसके जो features हैं जिसके built-in USB-C cable, fast charging और multiple safety features इन सबसे काफी worth it लगा में को पर ये थी आज की वीडियो उमीद है आपको पसंद आई और अगर आई तो please like कीजे इस वीडियो को अब अगर आप कोई अच्छा speaker डूंड रहे हैं तो आप ये वीडियो देख सकते हैं और अगर आप कोई party speaker डूंड रहे हैं तो आप ये देख सकते हैं like, share, subscribe, stay safe, bye